नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है हमारे चैनल टू पॉइंट पर। मेरा नाम है दीपक और आप सभी जानते हैं कि हम आपकी तैयारी कर रहे हैं आपकी प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार बीस, जो कि आपके अप्रैल में होना है पच्चीस तारीख को। और आज दिन रविवार है, जिसमें हम आज तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे हर रविवार की तरह, और जिसका आज भाग सिक्स नंबर का है, यानी कि पाँच पहले तीस तीस क्वेश्चन की वीडियो हमने हर रविवार के दिन कर लिए हैं। वो वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर चैनल की देख सकते हैं। और साथ में हम सोमवार से लेकर शनिवार तक आपका किसी पर्यावरण का एक टॉपिक उठाकर उसके पंद्रह महत्वपूर्ण क्वेश्चन करते हैं, जैसा कि मैंने कल के वीडियो में आपका खेल और उससे संबंधित ट्रॉफी हमने बताई थी। तो इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो आपके पर्यावरण संबंधी एम सी क्यू के रूप में देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे कि उनकी तैयारी बेहतर तरीके से चल सके। और दोस्तों बताना चाहूँगा, यदि आपको इन, इन क्वेश्चंस की पी डी एफ चाहिए तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो रोजाना की तरह मोटिवेशनल थॉट से स्टार्ट करते हैं हम कि किसी के पैरों में गिरकर कामयाबी पाने के बदले अपने पैरों पर चलकर कुछ बनने की ठान लो। यानी कि दूसरों पर निर्भर रहने से बेहतर है कि आप खुद पर निर्भर रहें और खुद की स्टडी बड़े अच्छे तरीके से करें। और यदि आप किसी पर निर्भर हैं कि ऐसा हो जाएगा तो आजकल तो ऐसे एग्ज़ाम होती नहीं है, है ना। और ज़िंदगी में भी ये बात ध्यान रखना है कि हमें किसी और के भरोसे नहीं रहना है, अपने ही पैर पर खड़ा रहना है और अपने ही हिसाब से हमें आगे बढ़ते रहना है। क्योंकि आप बढ़ेंगे अपने हिसाब पर आगे तो आपके दम पर और भी लोग हैं, आपके फैमिली मेम्बर हैं, जिनको एक खुशी महसूस होगी और आपकी कामयाबी से उनको खुशी महसूस होगी, और तो कुछ मिलेगा नहीं। साथ में आपके सम्मान के साथ उनका भी सम्मान होगा और उनके सम्मान से आपका सम्मान बढ़ेगा। तो आपको यही समझना है इस चीज़ से कि आपको निरंतर कार्यरत रहना है सफलता पाने के लिए, आपको रुकना नहीं है और ख़ुद के दम पर करना है। ठीक है दोस्तों, तो हम हमारा पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं आज का। एक सौ पचास क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, तो ये एक सौ इक्यावन नंबर वाले क्वेश्चन से हमने आज स्टार्ट किया है। तो क्वेश्चन है हमारा, वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन किस परत के कारण होता है? आपकी वही परत है जो कि वायुमंडल में हमने सारी परतें पढ़ी हैं। तो आपके पास ऑप्शन है समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर दो, क्षोभ मंडल। आज मैं आंसर आपको थोड़ा रुक रुक के बताऊंगा, आप कॉपी पेन ले लीजिए। तीस क्वेश्चन में से आप देखिए कि आपसे कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, जिससे ये पता चल सके कि आपकी तैयारी कितने बेहतर तरीके से है। अगला हमारा एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला देश है जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव रखा है? यानी कि आपका ग्लोबल वार्मिंग में जो आपकी पृथ्वी का जो भूताप बढ़ जाता है उसमें कार्बन पर टैक्स लगाने वाला देश कौन सा है? आपके पास ऑप्शन है Australia, Germany, Japan, New Zealand. ठीक है दोस्तों, तो आपका जो ऐसा देश है उसका आपका हो जाएगा New Zealand. Option number four आपका सही हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन, दृश्य प्रकाश के किस रंग में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सर्वाधिक होती है? दोस्तों ये क्वेश्चन पहले मैं कवर करवा चुका हूँ। मैंने इसमें सबसे पहले आपका लाल रंग करवाया था, लेकिन कमेंट्स आए थे कि हरे रंग में होता है, लेकिन यहाँ बात दृश्य प्रकाश के किस रंग की बात हो रही है, तो वो लाल रंग में प्रकाश संश्लेषण क्रिया सबसे अधिक होगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही हो जाएगा। हरा कोई भी रिप्लाई ना करें। ठीक है, वो हरे पत्तों की बात होती है, पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया किस कलर के कारण होती है, तो वो बात होती है।
अगला हमारा एक सौ चौपन नंबर क्वेश्चन है, हवाई जहाज प्राय उड़ते हैं। आपके पास वही परत है, समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। तो जो आपके हवाई जहाज वो समताप मंडल में उड़ते हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका एक सही हो जाएगा। अगला हमारा एक सौ पचपन नंबर का क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है? गाय, मोर, बाघ, हरे पौधे। तो जो मेन उत्पादक घटक है पारिस्थितिक तंत्र में जैविक घटकों में वो है हरे पौधे। ये उत्पादक रहते हैं हमेशा, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं, हमेशा हरे पौधे ही उत्पादक रहते हैं क्योंकि इन पर सब निर्भर रहते हैं। उपभोक्ता है गाय, मोर, बाघ, ये सब किसी न किसी पर निर्भर, लेकिन हरे पौधे पर सब निर्भर होते हैं, इसलिए उत्पादक है। अगला हमारा एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस मंडल को संवहन भी कहते हैं, यानी संवहन मंडल भी कहते हैं। संवहन मतलब बहना, जिसमें हवाएं वगैरह सब बहती रहती है, उस मंडल की बात हो रही है। आपके पास ऑप्शन है समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। तो आपका ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा, मध्य मंडल। बात बिजली कड़कने की, मौसम परिवर्तन की, तो वो भी आपका यही आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संस्थान स्थित है। आपके पास ऑप्शन है नई दिल्ली, शिमला, देहरादून, भोपाल। तो इसका जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर तीन देहरादून आपका सही हो जाएगा। अगला आपका एक सौ अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस जुलाई को, उनतीस जुलाई को, बीस जुलाई को, पच्चीस जुलाई को। तो आपका इसमें ऑप्शन हो जाएगा उनतीस जुलाई, इसका सही हो जाएगा। अगला हमारा एक सौ उनसठ नंबर का क्वेश्चन है, इनमें से किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? ठीक है, लौह पुरुष सुना था आपने, जल पुरुष का हम पहले कर चुके थे कि ये क्यों किया जाता है, मतलब क्यों इनको जल पुरुष कहा जाता है और इनकी संस्था का नाम क्या है। तो आपके पास ऑप्शन है सुंदरलाल बहुगुणा, राजेंद्र सिंह, बी वेंकटेश्वरलू और सलीम अली। तो जो राजेंद्र सिंह है राजस्थान में अपनी संस्था चलाते हैं, इसलिए इनको जल पुरुष के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है कि पानी की बहुत समस्या होती है, तो उनके संरक्षण के उपाय कैसे उसको उपयोग करना है और जहाँ होने वाली समस्या यानी पानी से होने वाली समस्या जिन क्षेत्रों में होती है वहाँ ये अपनी सुविधाएँ पहुँचाती पहुँचाते हैं अपने अपनी संस्था के माध्यम से। अगला हमारा एक सौ साठ नंबर का क्वेश्चन है, किस ऋतु में क्षोभ मंडल की ऊंचाई में वृद्धि हो जाती है? तो आपका ऑप्शन है शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन नंबर दो इसमें सही हो जाएगा, ग्रीष्म ऋतु में। अगला हमारा क्वेश्चन है एक सौ इकसठ नंबर का, कितना प्रतिशत सौर ऊर्जा वायुमंडल द्वारा अवशोषित हो जाती है? आपके पास ऑप्शन है पैंतीस प्रतिशत, चौदह प्रतिशत, उनपचास प्रतिशत और चौंतीस प्रतिशत। तो जो वायुमंडल के द्वारा जो सूर्य की ऊर्जा है वो चौदह प्रतिशत अवशोषित कर ली जाती है, सौ परसेंट माने तो हम। अगला हमारा एक सौ बासठ नंबर का क्वेश्चन है, महासागरों में पाए जाने वाले प्रवाल भित्तियों के विरंजन का कारण है। आपके पास ऑप्शन है अम्ल वर्षा, ओजोन क्षरण, जल प्रदूषण, ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्लोबल वार्मिंग इसका सही हो जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो प्रवाल भित्तियाँ होती है महासागरों के अंदर, उनमें विरंजन हो जाता है, मतलब उनका रंग उड़ जाता है। अगला हमारा एक सौ तिरसठ नंबर का क्वेश्चन है, संचार उपग्रह यानी सैटेलाइट किस वायुमंडल परत में स्थित होते हैं? समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल।
तो आपके जो सैटेलाइट या संचार उपग्रह होते हैं जो कि पृथ्वी से भेजे जाते हैं वो आपके आयन मंडल में होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा सही हो जाएगा। अगला है one sixty four number question, green muffler संबंधित है। आपका ऑप्शन है मृदा प्रदूषण से, वायु प्रदूषण से, ध्वनि प्रदूषण से, जल प्रदूषण से। तो पहले हमने पढ़ा था ग्रीन मफलर जो है आपका ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। आपको समझ में आ गया होगा अभी तक हमने जितने चालीस पैंतालीस लेक्चर किए हैं उन्हीं में से क्वेश्चन आए हैं, उन्हीं में से मिक्स क्वेश्चन है, और वो भी सारे जो क्वेश्चन हम रोजाना कर रहे हैं वो किसी न किसी एग्जाम में आपके आए हुए हैं और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही हमने कवर किए हैं। तो ग्रीन मफलर का मतलब ये है कि हम पेड़ पौधे लगाते हैं जिससे कि आपका पोल्यूशन कम हो, साथ में आपका ध्वनि यानी कि आवाज़ रुक जाती है पेड़ पौधों से, तो उस क्षेत्र में शांति व्याप्त हो जाती है, तो उसको हम ग्रीन मफलर बोलते हैं। रोड पे आपके जो पौधे लगाए जाते हैं दोनों साइड और बीच में, वो उसका भी यही मेन कारण है कि सामने से आपको प्रकाश की चकाचौंध आपकी नज़रों पर ना पड़े, जिससे एक्सीडेंट होने की संभावना कम होती है, और साथ में आपका आवाज़ हॉर्न वगैरह ये भी दूसरी साइड से आने वाले जो वाहन है उनकी कम सुनाई देती, तो ये ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। अगला हमारा one sixty five number question है, प्रदूषण युक्त वायुमंडल को निम्न में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? आपके पास ऑप्शन है ऑक्सीजन, वर्षा, नाइट्रोजन, हवा। तो प्रदूषण युक्त वायुमंडल को वर्षा के द्वारा स्वच्छ किया जाता है। यदि बारिश हो जाती है तो वायुमंडल को स्वच्छ किया जाता है, मतलब ऑटोमेटिक वायुमंडल आपका स्वच्छ हो जाता है, एटमॉस्फेयर पूरा आपका प्योर हो जाता है। अगला वन सिक्सटी सिक्स नंबर का हमारा क्वेश्चन है, अंटार्कटिका में ओजोन परत का सर्वाधिक विनाश किस माह में होता है? आपका ऑप्शन है दिसंबर तथा जनवरी, अक्टूबर तथा नवंबर, सितंबर तथा अक्टूबर, अगस्त तथा सितंबर। तो आपका सितंबर तथा अक्टूबर में जो है अंटार्कटिका में ओजोन परत का सर्वाधिक विनाश या क्षरण होता है और अंटार्कटिका में ही अभी तक ओजोन परत में सबसे अधिक क्षरण देखा गया है। अगला हमारा one sixty seven number question है, सोलर कुकर सूर्य के किन किरणों से ऊर्जा को अवशोषित करता है? पराबैंगनी किरणें, दृश्य प्रकाश किरणें, अवरक्त किरणें और दीर्घ तरंगों। तो अवरक्त किरणों के माध्यम से सोलर कुकर की टेक्नोलॉजी काम करती है, तो उसके माध्यम से ये सूर्य की ऊर्जा को अवशोषित करके आपके भोजन को पकाने का काम करता है। अगला हमारा one sixty eight number question है, सौरिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली प्रक्रिया है। आपके पास ऑप्शन है श्वसन, प्रकाश श्वसन, प्रकाश संश्लेषण और रसायन संश्लेषण। तो आपके पास ऑप्शन नंबर तीन प्रकाश संश्लेषण इसका सही हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है वन सिक्सटी नाइन का, जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र के लिए वायुमंडल की कौन सी परत सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है? यानी कि आपको जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र के लिए इतनी सारी परतें जितनी हमने पढ़ी है पाँच छः, उनमें से आपकी कौन सी परत सर्वाधिक महत्वपूर्ण है जिसमें कि सब कुछ आपका जीवन संभव है, आप रह सकते हैं, जिसमें आपका अधिक तरह के हर बार बदलाव नहीं होते हैं, ठीक है, रहने योग्य मतलब आपकी परत कौन सी है। तो आपके पास ऑप्शन समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल। ठीक है, तो दोस्तों हम कौन सी परत में रहते हैं? आप सभी जानते हैं कि हम क्षोभ मंडल में रहते हैं, तो क्षोभ मंडल हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
अगला हमारा एक सौ सत्तर नंबर का क्वेश्चन है, जीवमंडल में जैविक भट्टी की उपमा किसे प्रदान की गई है? ठीक है, पौधों को, जंतुओं को, जीवों को, मृदा के पतले आवरण को। तो जीवमंडल में जैविक भट्टी यानी अधिक तापन के नाम से जो जाना जाता है, तो वो मृदा के पतले आवरण को जैविक भट्टी की उपमा दी गई है। अगला हमारा एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, क्षारीय मृदा सुधार में प्रयुक्त होने वाला खनिज कौन सा है? यानी कि क्षारीय मृदा में यदि सुधार करना है तो हम उसमें कौन सा खनिज डालेंगे? जो उपरोक्त ऑप्शन है हमारे पास, फेल्सपार, कैल्साइट, मैग्नेटाइट और पाइराइट। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर इसमें सही हो जाएगा। हम पाइराइट की मात्रा क्षारीय मिट्टी में मिला देंगे जिससे कि उसमें सुधार हो जाएगा उस मृदा में। अगला हमारा एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, जीवमंडल तंत्र में ऊर्जा तथा पदार्थों के निवेश एवं बहिर्गमन की प्रक्रियाओं का संचालन किस चक्र के माध्यम से होता है? तो जीवमंडल में ऊर्जा पदार्थों के निवेश एवं बहिर्गमन, यानी कि आप उसमें पदार्थों के निवेश करते हो और आवागमन जो करते हैं, आयात निर्यात पदार्थों का, ऊर्जा और पदार्थों के बीच में, तो वो संचालन किस माध्यम से होता है? तो आपके पास भू रासायनिक चक्र, जैव रासायनिक चक्र, अवसादी चक्र और जैव भू रासायनिक चक्र है। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर फोर सही हो जाएगा, वो जैव भू रासायनिक चक्र कहलाता है, जो ऊर्जा का आदान प्रदान होता है पदार्थों के बहिर्गमन में। अगला हमारा एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, जीव चक्र में क्रियाशील सभी चक्रों में सबसे मंद गति में संपादित होता है। तो जितने चक्र है हमारे जीव चक्र में, इतने जो चार है ये सभी क्रियाशील है, लेकिन इसमें सबसे मंद गति में कौन सा संपादित होता है ये हमें बताना है। अवसाद चक्र, जल चक्र, फास्फोरस चक्र, कार्बन चक्र। तो अवसाद चक्र जो है वो आपका सबसे मंद गति से संपादित होता है। अगला हमारा एक सौ चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस गैसों के लिए कौन सा देश सर्वाधिक उत्तरदायी है? आपका ऑप्शन है चीन, यू एस ए, भारत, यूरोपीय संघ। तो ग्रीन हाउस गैसों के लिए आपका यू एस ए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी देश है। अगला हमारा एक सौ पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन है, पृथ्वी के क्रस्ट पर ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध कौन सा मूल तत्व है? यानी ऑक्सीजन तो सर्वाधिक मात्रा में है, उसके अलावा दूसरे नंबर पर आने वाला सर्वाधिक मूल तत्व कौन सा है? आपके पास ऑप्शन है सिलिकॉन, कार्बन, सोडियम, एल्यूमिनियम। तो जो सिलिकॉन है वो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि आपका पृथ्वी पर ऑक्सीजन के बाद मिलने वाला सबसे अधिक मूल तत्व है। अगला हमारा एक सौ छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन मूल स्रोत है। आपको बताना है कि इनके दहन का मतलब ये दहन हो गया, उसके बाद ये मूल स्रोत किसका, मतलब इसके कारण क्या होता है इनके दहन से? जल प्रदूषण, भू प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण। तो आप सभी जानते हैं इनके दहन से वायु प्रदूषण आपका होता है, तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही हो जाएगा। अगला हमारा एक सौ सतहत्तर नंबर का क्वेश्चन है, भूपृष्ठ का सर्वाधिक प्रचुर तत्व कौन सा है? अभी हमने पढ़ा सिलिकॉन दूसरे नंबर का, पर ऑप्शन है हमारे पास ऑक्सीजन, सल्फर, सिलिकॉन, कार्बन। तो पहले नंबर का कौन सा था उसमें? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन हमारा सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला प्रचुर तत्व है और उसके बाद सिलिकॉन। अगला हमारा एक सौ अड़सठ नंबर का क्वेश्चन है, क्वार्ट्जाइट कार्यांतरित होता है चूना पत्थर से, ऑक्सीडियन से, बलुआ पत्थर से, सेल से।
तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर तीन बलुआ पत्थर राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। अगला हमारा वन सेवेंटी नाइन का क्वेश्चन है, सागरी जल की लवणता में किस लवण की मात्रा सर्वाधिक होती है? ये क्वेश्चन हमने पहले कवर किया है, तो आपको इसको कमेंट्स करना है कि सागरी जल की लवणता में सबसे अधिक sodium chloride, magnesium chloride, magnesium sulphate, calcium sulphate, इनमें से अधिक मात्रा किस लवण की होती है, ये मुझे कमेंट्स करना है आपको। यदि आप वीडियो में अंत तक बने रहेंगे तो ही आपको ये क्वेश्चन सामने आया होगा और आप कमेंट्स कर पाएंगे। और यदि आप रेगुलर है तो ही ये समझिए कि आपकी तैयारी बेहतर तरीके से चल सकती है। जहाँ आपने गैप करी समझ लीजिए कि आपकी तैयारी फिर बेहतर नहीं है और फिर आपको दिन ब दिन आपको टेंशन बढ़ती आएगी, मेरा सिलेबस इतना बचा हुआ है। चाहे आप कहीं से भी करें लेकिन कंटिन्यू रखें रखिए अपनी तैयारी, जिससे कि आप अपने अच्छे परिणाम ला सकें आपकी एग्जाम में। लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है हमारा, क्षोभ मंडल में तापमान ऊंचाई के साथ घटता है, बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है, पहले घटता है फिर बढ़ता है। तो क्षोभ मंडल में तापमान आपका ऊंचाई के साथ घटता है, तो ऑप्शन नंबर एक हमारा सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण सेशन। यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और वीडियो को लाइक कीजिए यदि आपको पसंद आया हो तो। साथ में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए जिससे कि उनकी तैयारी बेहतर तरीके से चल सके। मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि मुझे इन वीडियो में और क्या परिवर्तन करना चाहिए जिससे कि आपकी तैयारी और बेहतर तरीके से चल सके। यदि कोई क्वेश्चन आपको गलत लगा हो तो मुझे कमेंट्स कर दीजिए जिससे कि मैं उसको आपको अगले वीडियो में कवर करवा सकूँ और आपका एक नंबर यदि वो क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में तो वो कम ना हो। दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।